हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू हरिती स्टेडी हब तो आज का जो मारा टॉपिक है इस पी डौटनेट के अंदर वो है कैसे हमने यूजर को जो है पास्वर्ट सेंड करना है अगर यूजर अपना रजिस्टर दे जो पास्वर्ड यह भूल जाता है तो वह अपने मुबाइल के ऊपर उसको सीव कर पाएगा अपने पास्वर्ड को तो यही आज का जो एक्जाम skill mix केरे कि बखेar का तो देख सकते हैं यहां पर मैंने सबसे पहले व tua यूजर केंटर किया है तो झासे लिए के रस पास्वर्ड बटिन पडिन के डिस्प्लेस हो चुका है करे तो आप देख सकते हैं यहां पे मैसे उस्प्लेस हो चुका है कि यूर पासवर tratat जो है मेरे यूजर नेम के रिलेटर जो पासवर्ड है वो रिसीव हो चुका है तो इस तरीके की गजामपल को आपने कैसे डिवेल्प करना है वह आज हम सिखेंगे तो चलिए अपने प्रॉजेक्ट की और बढ़ते हैं तो चलिए फ्रेंड्स इस प्रॉजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूं और इस पूरे प्रॉजेक्ट को ही मैं क्लोज कर देता हूं तो एक नए प्रॉजेक्ट के साथ शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले इसके ओपर मैं कलिक करता हूं फाइल न्यू और यहां से स्लेक्ट क सकते हैं folder का path जिसके अंदर आपका सारा जो website का source code है वो save होगा तो चलिए यहां पर मैं simply folder का name लिख देता हूँ forgot password sms asp.net तो चलिए ok के उपर क्लिक करते हैं friends students आप देख सकते हैं मेरा जो project है वो create हो चुका है solution explorer के अंदर तो चलिए इस name के उपर अपने project name के उपर mouse की help के साथ जो है right click करते हैं और add करते हैं new item तो यहां से हम web form को select करेंगे आप चाहें तो web form का जो name है यहां पर assign कर सकते हैं मगर मैं default name ही रहने देता हूँ और click कर देता हूँ add button के उपर तो अब आप देख सकते हैं friends students के मेरा जो blank platform है वो create हो चुका है project के अंदर तो चलिए सबसे पहले इसके design view के अंदर चलते हैं और इसका designing वाला जो पार्ट है वो complete कर लेते हैं तो यहां पर जो मैं control यूज़ करूंगा सबसे पहले वह है label control toolbox में से label के उपर जैसे ही मैं double click करूंगा mouse की help के साथ आप देख सकते हैं label जो मेरा वैब form के उपर आ चुका है अब इसकी जो properties हैं उसके अंदर हमने changes करनी है तो सबसे पहली property है वह है text property तो text property के अंदर मैं लिखूंगा हरीती study hub तो हरीती study आप basically मैं चैनल की promotion के लिए use कर रहा हूं आप अपने accordingly जो है text type कर सकते हैं तो friends students अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे subscribe कर लें क्योंकि मैं daily programming के related कोई ना कोई video tutorial upload करता रहता हूं तो इससे जो है आपको काफी programming सीखने में मदद मिलेगी और आपकी जो understanding या programming के बारे में वो और भी बढ़ेगी तो चलिए यहां पर एक और लेबल इंसर्ट करते हैं तो लेबल की जो properties है उसकी text property के अंदर change करते हैं तो यहां पर मैं अपने project का heading लिखते था हूं send forgot password to user registered mobile number ASP.C sharp तो चलिए आप जाएं तो यहां से जो है इसका for color भी change कर सकते हैं तो मैं इससे for color का change कर देता हूं अब हमारा जो next step है वह है ऐसा table हमने create करना तो table create करने के लिए यहां पर हम click करेंगे insert table के ओपर तो यहां से हम two rows और two column वाला एक table insert करेंगे तो चलिए इसके ok के ओपर click करते हैं तो आप देख सकते हैं मेरा जो table है वह web phone के ओपर insert हो चुका है तो चलिए इसको resize कर देते हैं और यहां पर मैं लिख देता हूं enter your user name तो अब हमने यहां से इसको resize करना है और यहां पर एक text box को insert करेंगे data को insert करने के लिए तो चलिए यहां से एक text box को तो चलिए यहां से एक text box को insert कर देते हैं तो आप देख सकते हैं मेरा जो text box है वह insert हो चुका है तो चलिए इसको थोड़ा से resize कर देते हैं अब हमारा जो next step है वह है यहां पर हम एक button को insert करेंगे तो button के ओपर double क्लिक करने से button जो मेरा waveform के ओपर insert हो चुका है तो चलिए इसकी जो text property है उसके अंदर हम लिख देते हैं send password तो अब हमारा जो next step है वह है यहां पर एक label को insert करेंगे ताकि हम user को मैसे display करवा सकें कि आपका जो password है वह किस registered mobile के ओपर send हुआ है तो चलिए इस label को भी मैं blank कर देता हूँ अभी के लिए इसकी text property को blank कर देते हैं तो अब हमने यहां पर stable को पूरे को select करना है और यहां से आप इसकी जो background color है वो change कर सकते हैं तो यहां से मैं background color change कर देता हूँ yellow कर देता हूँ और यहां से इसकी जो properties है उसकी जो border property है उसके अंदर मैं one लिखूंगा ताकि इसकी जो lines हैं वो ठीक हो जाएं तो अब यहां पर इस button को select करेंगे और इसका भी जो background color है वो change कर सकते हैं और यहां से मैं इसका जो background कर रहा है वो orange कर देता हूँ तो आप देश सकते हैं मेरा जो designing वाला part है वो complete हो चुका है अब मेरा जो next step है मैं आपको database दिखा दूँ कि किस database के किस table में से manage हो है जो भी username यहां पर लिखेंगे उसका जो mobile number है वो retrieve करना है ताकि हम sms को send कर सकें और उसका जो username है वो match करवाना है details के साथ तो चलिए जो back end database मैं use कर रहा हूं वो कर रहा हूं SQL server के अंदर तो मैं अपना यह software open करता हूं SQL server management studio तो यह काफी अच्छा एक software है अगर आप SQL server के साथ काम करना चाते हैं graphical user interface के through तो आपको यह install करना पड़ेगा management studio तो चलिए मेरे server का name यहां पर लिखा आ चुका है जो authentication मैं यूज कर रहा हूं वह है Windows authentication तो अपने server के साथ connect करते हैं तो friends आप देख सकते हैं मेरे server के साथ connectivity हो चुकी है तो जो database मैं use कर रहा हूं इस example के लिए वह मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर मैंने जो तो friends student जो मैं अपना database यूज कर रहा हूं उसका name है registered user और इसके अंदर जो table मैंने यूज किया है वो है user detail तो इसके अंदर इसका design मैं आपको एक बार दिखा देता हूं तो design के अंदर आप देख सकते हैं मैंने चार columns यूज की है एक है username एक है password एक है email और एक है mobile नमबर तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका कौन सा data time मैंने यूज किया है आप चाहें तो वीडियो को यहां पर pause करके इसकी पूरी डिलो डिस्क्रिप्शन है वो copy के ओपर node down कर सकते हैं तो चलिए जो already data मैंने इसके अंदर enter कर रखा है वो आपको दिखा देता हूं तो आप देख सकते हैं यहां पर मैंने user name और यहां पर password यहां पर email और यहां पर जो mobile number है मैंने country code के साथ save कर वाया हुआ है इंडिया का country code है 91 इसलिए मैंने 91 अपने mobile number के साथ attach किया हुआ है तो यह एक तरह के fake mobile number है just मैं example के लिए use कर रहा हूं जब मैं अपने live example को run करूंगा तो उसके अंदर मैं अपना personal mobile number enter करूंगा तो उससे जो SMS है मेरे mobile के उपर receive होके वो live जो recording है mobile की वो मैं आपको दिखाऊंगा तो चलिए इसको मैं exit कर देता हूं तो अब हमारा जो next step है वो है इसके उपर जो हमने coding करनी है वो कैसे करनी है तो coding करने से पहले आपको मैं बता दूँ आपको एक website के उपर जा हुआ है वो उसके लिए sign up करना पड़ेगा तो काफी easy है तो चलिए अपने browser के उपर चलते हैं और textlocal.in के उपर जो है sign up करते हैं तो friends SMS gateway को use करने के लिए आपको सबसे पहले एक website के उपर register करना पड़ेगा तो वो website textlocal.in तो इस website को open कीजिए यह आपको SMS gateway की service provide करती है तो इसके उपर आपने sign up करना है sign up करने के बाद जैसे ही आप form fill करेंगे यहाँ पर अपना account create करेंगे तो आपको 10 SMS free of cost जो है मिलेंगे इनकी service को test करने के लिए तो आप भी जो है अपना project इन 10 free SMS से जो है वो create कर सकते हैं तो अगर बाद में आप जो है इनकी जो SMS package है वो खरीदना चाते हैं तो वो भी आप purchase कर सकते हैं तो यह इनकी cost है जैसे यह देखिए आप देख सकते हैं 1000 messages जो है वो आपको 250 rupees के पढ़ेंगे तो 25 पैसे का per SMS पढ़ेगा तो यहां से आप जो है SMS service जो है purchase कर सकते हैं तो मैंने already sign up किया हुआ है तो चलिए इसके अंदर मैं login कर लेता हूँ तो यहां पर मैं अपना email id लिखूंगा और यहां पर अपना password लिखूंगा तो जैसे ही आप login करेंगे तो आपको एक setting करनी पढ़ेगी वो setting काफी important है तो उसके लिए आप इसके अंदर जाएए settings के अंदर जाएए आपको अपनी API की जो है वो generate करनी पढ़ेगी क्योंकि जो asp.net का code है उसमें आपको API की ही use करनी पढ़ेगी तो वो generate कैसे करनी है उसके लिए आपको settings के अंदर जाना पढ़ेगा उसके बाद में API keys को open कीजिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आरड़ी एक key generate का रखी है तो अगर आप नहीं key को generate करना चाते हैं तो यहाँ पर क्लिक कीजिए create new key के उपर तो यहाँ पर आपने कोई भी IP address नहीं फिल करना यहाँ पर कोई भी आपने node नहीं फिल करना तो simply आप save new key के उपर क्लिक कीजिए तो जैसे ही आप save new key के उपर क्लिक करेंगे तो एक API key जो है वो generate हो जाएगी तो जैसे ही मैं इसके उपर क्लिक करता हूँ तो आप देश सकत नहीं है तो इस तरीके से जो है आप अपनी की जो है generate कर सकते हैं तो चलिए मैं इसको logout कर देता हूँ और अपना project आगे continue करते हैं तो चलिए friends हमारी जो टेक्स डोट लोकल के जो है हमारा account बन चुका है और उसके अंदर हमने API key को generate कर लिया है तो चलिए इसके ओपर coding करते हैं अपने project को continue करते हैं तो जैसे ही मैं send password के ओपर double click करूंगा तो आप देख सकते हैं मेरे पास code editor जो है वो open हो चुका है तो coding करन तो काफी important है name spaces को use करना तो coding जो है already मैंने कर रखी है काफी simple coding है तो यह वली coding की पूरी file मैं आपको video की description में दे दूँगा आप वहां से इस जो file है इसको download करके इसकी coding को use कर सकते हैं और अपने accordingly जो है इसको काफी modify करके अपना जो है अपने अपने तरीके की जो example है वो create कर सकते हैं तो चलिए इन name spaces को मैं use कर लेता हूं तो इनको मैं यहां पर paste करता हूं तो यह मेरे पास चार name spaces है काफी important है यह name spaces use करनी क्योंकि इनके regarding जो है मैंने functions हैं वो अपने coding के अंदर use किये हुए हैं तो अगला जो next step है वो है मैंने button click के ओपर coding करनी है button click के ओपर coding करने से पहले आपको user defined एक function त्यार करना पड़ेगा एक method त्यार करना पड़ेगा send password जो SMS हमने send करना है उसकी सारी coding मैंने जो है इस function के अंदर की हुई है user defined function है send password जो में क्या करेगा एक message create किया है मैंने यहाँ पर हाई उसके साथ में username को attach किया है उसके साथ में मैंने लिखा your password is और जो मेरा password है यहाँ से आएगा तो यह एक तरह का SMS create होगा तो इस SMS create को मैं अपने URL in code से इसकी coding करूंगा और बाद में यह जो coding है यह मुझे company वालों ने provide की ह है text local in की website के उपर यह वली सारी coding जो है दे रखी है उन्होंनों अगर आप उनकी service को asp.net के साथ connect करना चाहते हैं तो आप भी इस coding को simply ऐसे copy paste कर सकते हैं मगर important जो बात है वो यह है कि आपको API की को अपनी जो generate की API की है उसको यहाँ पर लिखना पड़ेगा तो यह mobile number है जिस SMS हमने बेजना है तो यह sender का जो code है वो लिखना जरूरी है क्योंकि यह company का code है उसके बाद में हमने SMS को send करना है और उसके response को जो है result के अंदर save करवाना है उसके बाद में मैंने mobile last एक string लिया है उसके अंदर मैंने star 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 लिखा है और उसको attach कर दिया है अपने जो mobile number के last ती digit हैं उनके साथ ताकि जब भी मैं लेबल के अंदर mobile number को display करवाओं तो पूरा mobile number display ना हो पहले जो उसके ट्रेक्टर से हैं वो star star display हो और लास्ट वले टीम यूजर के understanding के लिए display हो ताकि यूजर understand कर पाए कि उसका जो mobile number है उसने कौन सा register किया था SMS को receive करने के लिए तो चलिए यह मेरी जो है user defined function की coding है अब हमने जो coding next करनी है वो करनी है बटन क्लिक के ओपर तो बटन क्लिक के ओपर जो coding हमने की है वो भी काफी simple है इसको मैं copy कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इसको paste कर देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दो जो है वेरियबल यूज किया है एक है mobile लेका password और उसके बार में मैंने डेटाबेस के साथ connectivity करवाने के लिए एक connection क्रेट किया है और यहाँ पर मैंने data source के अंदर अपने server का name लिखा है आप अपने accordingly जो है server का name लिख सकते हैं और यहाँ पर मैंने initial catalog है अपने जो database का name था वो लिखा है तो security जो मैं use की है वो की है windows authentication तो चलिए यहाँ पर मैंने query पास की है select start from user detail इस table से data retrieve हो और जिसका username किसकी equal हो जो username आप text box one के अंदर एंटर करेंगे यो username आप यहाँ पर एंटर करेंगे उसके regarding जो है सारा data retrieve होगा तो यह coding तो आपने पहले भी समझी हुई है कैसे SQL connection को use करना है कैसे SQL command को use करना है कैसे SQL data adapter को use करना है तो अगर आप SQL के साथ connectivity नहीं जानते तो आप मेरे काफ video tutorial है channel के उपर जैसे data को search करना data को delete करना data को update करना तो वह आप tutorial आप देच सकते हैं तो सारा जो रो है जो username के accordingly है वोने DS के अंदर फिल कर दी है तो data set के बार मैंने उसको check कर वाया है क्या जो मेरे पास rows है उनकी counting zero से ज्यादा है अगर तो zero से ज्यादा है इसका मतलब है कि म मैं mobile number ूस table में से उस record में से retrieve करूंगा फिर उसका password retrieve करूंगा उस table में से यह कह सकते हो उस record में से और बार में यह तीनों पारमिटर जो हैं मैं सेंड पासवर्ड को सेंड कर दूँगा इस फंक्शन को कॉल करूंगा उसको मुबाइल नमबर बेजूँगा यूजर का उसका पासवर्ड बेजूँगा और उसका यूजर नम बेजूँगा ताकि इसका एक SMS क्रियेट हो होंगा कि यूर यूजर नेम इस नॉट वैलेट और उसके बाद में हमने कनेक्शन को क्लोज कर देना है और इस तरिक्चे की कोडिंग है जो हमारी इस प्रोजेक्ट के अंदर जो है वोक करेगी तो बड़ी ही सिंपल कोडिंग है थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा आपको हम पासवर्ड यूजर मोस्ली भूल जाता है तो उस केस में उसको पासवर्ड मेल पर सेंड करने की बजाए आप उसके रिजिस्टर मोबाइल के ओपर भी सेंड कर सकते हैं तो चलिए यह मेरा प्रोजेक्ट पुरी तरह से कंप्रीट है रेडी है इसको रन करके देख लेते तो आप देख सकते हैं यहां पर मैसे डिस्प्ले हो चुका है कि यूर पासवर्ड है अध बिन सेंड टू रिजिस्टर मोबाइल नंबर और आप यहां पर आप मेरे मोबाइल की जो रिकॉर्डिंग है वो भी आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो है मोबाइल के ओपर जो है मेरे username के related जो password है वो receive हो चुका है तो friends students अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो like बटन को press कीजिए और अगर आप कोई comment करना चाहते हैं अपनी feedback देना चाहते हैं तो वो by comment के तुरू और email के तुरू बेश सकते हैं और अगर आपको किसी भी project के अंदर यहां इस example के mail by mail contact कर सकते हैं यहां comment के तुरू आपका जो problem है उसको share कर सकते हैं तो मैं कोशिश करूँगा आपकी जो problem है उसको जल्द से जल्द जो है solve करके आपको आपके project को complete कर पाऊं तो thanks friends for supporting our channel